हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल पर। आज हम सेवेंथ जनवरी को हुए Ctet twenty one paper one के फुल थर्टी क्वेश्चंस CDP के कंप्लीट करेंगे। तो दोस्तों, आपका पहला क्वेश्चन अजर्शन एंड रीज़न वाला आया था। अभिकथन, एक बच्चा ग्यारह महीने में चलना सीखता है जबकि दूसरा पंद्रह महीने में चलना सीखता है। कारण, व्यक्तियों में विकास अलग-अलग दरों पर होता है। तो आपका पहले का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा। ए और आर दोनों सत्य हैं और आर ए की सही व्याख्या है। आपका सेकंड क्वेश्चन आया था, डेवलपमेंट is dependent upon, विकास निर्भर है। तो आपका दूसरे का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा। जो आपका विकास है वो आपका अनुवांशिक बनावट, भौतिक पर्यावरण, सामाजिक सांस्कृतिक कारक, इन सभी पर निर्भर है कि आप जैसे परिवेश में रहते हैं वैसे ही आपके विचार होते हैं।
दोस्तों, अगर आपको ये वीडियोस अच्छे लगते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। और अगर आप ऐसी वीडियोस देखना चाहते हैं तो आप इस यूट्यूब चैनल को विज़िट करें। इस यूट्यूब चैनल पर 2021-22 में हुए Ctet paper 1 और पेपर 2 के मैक्सिमम शिफ्टों के सॉल्यूशंस ऑलरेडी प्रोवाइड कर दिए गए हैं। आप इस यूट्यूब चैनल को विज़िट करें और सभी शिफ्टों के सॉल्यूशंस देख लीजिए।
आपका थर्ड क्वेश्चन आया था, किस अवस्था में प्रतीकात्मक खेल बढ़ता है और मनोवैज्ञानिक विकास के सभी पहलुओं का समर्थन करता है? तो आपका थर्ड का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, प्रारंभिक बचपन। आपका फोर्थ क्वेश्चन आया था, which of the following is an agency of primary socialization of children, निम्नलिखित में से कौन बच्चों के प्राथमिक समाजीकरण की एजेंसी है? तो आपका फोर्थ का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, परिवार, फैमिली। आपका फिफ्थ क्वेश्चन आया था, एक पाँच वर्ष का बच्चा यह तर्क करने में विफल रहता है कि जब पानी को एक लंबे और संकीर्ण गिलास से एक चौड़े कंटेनर में स्थानांतरित किया जाता है तो पानी की मात्रा समान रहती है। पियाजे के अनुसार ऐसा इसलिए है क्योंकि, तो आपका फिफ्थ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, वह अपनी सोच को उलट नहीं सकती, she can not reverse her thinking. आपका सिक्स्थ क्वेश्चन आया था, लेव वाइगोत्स्की के अनुसार डैश हमारी संज्ञानात्मक संरचनाएं बनाते हैं और हमारी सोच प्रक्रिया को संशोधित करते हैं। तो आपका सिक्स्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, सांस्कृतिक उपकरण, कल्चरल टूल्स। आपका सेवेंथ क्वेश्चन आया था, लेव वाइगोत्स्की के अनुसार इनमें से कौन सा कारक संज्ञानात्मक विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है? तो आपका सेवेंथ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, भाषा, लैंग्वेज। आपका एट्थ क्वेश्चन आया था, समूहों में चर्चा और सकारात्मक शिक्षक छात्र संबंध की विशेषता है। तो आपका एट्थ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, प्रगतिशील कक्षा, प्रोग्रेसिव क्लासरूम।
आपका नाइन्थ क्वेश्चन आया था, in a child centred classroom students, बाल केंद्रित कक्षा में विद्यार्थी। आपका नाइन्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, ज्ञान के सक्रिय निर्माता हैं। आपका टेंथ क्वेश्चन आया था, व्यक्तियों का तर्क है कि कोलबर्ग के चरण में सही कार्रवाई विवेक के स्व चुने हुए नैतिक सिद्धांतों द्वारा परिभाषित की जाती है। तो आपका टेंथ का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, सार्वभौमिक नैतिक सिद्धांत, यूनिवर्सल एथिकल प्रिंसिपल्स। आपका इलेवेंथ क्वेश्चन आया था, जिन व्यक्तियों में दूसरों के उद्देश्यों, भावनाओं और व्यवहारों को समझने की क्षमता होती है, हावर्ड गार्डनर के सिद्धांत में उनके साथ बंधन डैश बुद्धि पर उच्च है। आपका इलेवेंथ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, अंतर्वैयक्तिक, इंटरपर्सनल। आपका ट्वेल्थ क्वेश्चन आया था, as children enter the school, जैसे ही बच्चे स्कूल में प्रवेश करते हैं। आपका ट्वेल्थ का ऑप्शन पहला करेक्ट हो जाएगा, उन्हें अपनी मातृभाषा में बोलने की अनुमति दी जानी चाहिए क्योंकि अभिव्यक्ति महत्वपूर्ण है। आपका थर्टींथ क्वेश्चन आया था, लड़कों को अक्सर कार और यांत्रिक ब्लॉक उपहार में दिए जाते हैं, जबकि लड़कियों को गुड़िया और खेलने के लिए ड्राइंग की आपूर्ति उपहार में दी जाती है। यह अनुचित प्रथा दर्शाती है। तो ऑफ कोर्स ये आपका जेंडर बायस शो करेगी। लिंग पूर्वाग्रह, तो थर्टींथ का ऑप्शन आपका तीसरा सही हो जाएगा, लिंग पूर्वाग्रह। आपका फोर्टींथ क्वेश्चन आया था, एक शिक्षक को छोटे बच्चों के अपने आप से जोर से बात करने पर कैसी प्रतिक्रिया देनी चाहिए? तो आपका फोर्टींथ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा। इसे प्रोत्साहित करें क्योंकि यह स्वनियमन की सुविधा प्रदान करता है। आपका फिफ्टींथ क्वेश्चन आया था, कक्षा में प्रश्न पूछने के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो इसमें आपका पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। छात्रों को प्रश्नों के उत्तर देने के लिए कहने का मुख्य उद्देश्य उनका परीक्षण करना। आपका सिक्सटींथ क्वेश्चन आया था, समावेशी शिक्षा की आवश्यकता है। तो आपका सिक्सटींथ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, छात्रों की आवश्यकता के अनुसार उचित आवास। आपका सेवनटीन्थ क्वेश्चन आया था, निम्नलिखित में से कौन सी सीखने की अक्षमता हाथ से आँख में समन्वय, संतुलन और मैनुअल निपुणता की क्षमता को प्रभावित करती है? हिंदी काफ़ी टफ होती है क्योंकि ये गूगल ट्रांसलेटेड होती है, तो एक बार आप इंग्लिश को ज़रूर प्रीफर करिए। Which of the following learning disability impacts the ability of hand eye coordination, balance and manual dexterity? तो आपका सेवनटीन्थ का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, डिस्प्रैक्सिया।
आपका एटीन्थ क्वेश्चन आया था, दृष्टिबाधित छात्रों के सफल समावेश के लिए एक शिक्षक को चाहिए। तो आपका एटीन्थ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा। परिवेश में सचित्र किसी भी चीज़ के लिए मौखिक स्पष्टीकरण जोड़े। आपका नाइनटीन्थ क्वेश्चन आया था, जनजातीय समुदायों के छात्रों के सफल समावेश के लिए एक शिक्षक को निम्न से बचना चाहिए। तो आपका नाइनटीन्थ का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा। शिक्षण अवधारणाएँ उनके जीवन के लिए पूरी तरह अप्रासंगिक हैं। Teaching concept totally irrelevant to their lives. आपका ट्वेंटियथ क्वेश्चन आया था, दिव्यांगता वाले छात्रों को शामिल करने के लिए उपयुक्त रणनीति का निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा सही ढंग में मेल खाता है? तो आपका ट्वेंटियथ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा। ऑटिज्म, जितना हो सके उसी शेड्यूल से रहें। आपका twenty first question assertion and reason वाला आया था, तो आपका अभिकथन दिया गया था, शिक्षकों को निर्णय लेने में छात्रों को शामिल करना चाहिए और सक्रिय कक्षा में भागीदारी को प्रोत्साहित करना चाहिए। कारण, अधिगम सीधे शिक्षक से विद्यार्थी तक पहुंचाया जाता है। तो आपका ट्वेंटी फर्स्ट का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा। ए सच है लेकिन आर गलत है। आपका ट्वेंटी सेकेंड क्वेश्चन आया था, बच्चे निम्न के आधार पर नए ज्ञान का निर्माण करते हैं। तो आपका ट्वेंटी सेकेंड का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, जो उनके द्वारा पहले से ही समझा और माना जाता है। What is already understood and believed by them. आपका ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन आया था, सामाजिक संदर्भ में सीखने के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो आपका ट्वेंटी थर्ड का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा। सभी सीखना व्यक्तियों द्वारा अपने दिमाग में किया जाता है। Which of the following statements regarding learning in social context is not correct? तो आपका ट्वेंटी थर्ड का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा। All learnings is undertaken by individuals in their own heads. आपका ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन आया था, निम्नलिखित में से कौन सा कारक छात्रों की विफलता के लिए जिम्मेदार है? तो आपका ट्वेंटी फोर्थ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, गैर प्रासंगिक पाठ्यक्रम। आपका ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन आया था, प्रभावी सीखने के लिए डैश विद्यार्थी की भागीदारी की आवश्यकता होती है। तो आपका ट्वेंटी फिफ्थ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, सक्रिय, एक्टिव। आपका ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन आया था, मेटाकॉग्निटिव स्किल्स। तो आपका ट्वेंटी सिक्स का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, सोच और सीखने को विनियमित करें।
आपका ट्वेंटी सेवेंथ क्वेश्चन आया था, त्रुटियों के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो आपका ट्वेंटी सेवेंथ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा। त्रुटियों को चर्चा और विश्लेषण द्वारा सार्थक शिक्षण में बदला जा सकता है। आपका ट्वेंटी एट्थ क्वेश्चन आया था, सीखना और सूचना प्रसंस्करण है। तो आपका ट्वेंटी एट्थ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, भावनाओं से काफ़ी प्रभावित। आपका ट्वेंटी नाइन्थ क्वेश्चन आया था, एक विद्यार्थी कुछ अवधारणाओं के बारे में अपनी जिज्ञासा को संतुष्ट करने के लिए किताबें पढ़ रहा है, यह इसका एक उदाहरण है। तो आपका ट्वेंटी नाइन्थ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, दृष्टिकोण उन्मुख महारत लक्ष्य, अप्रोच ओरिएंटेड मास्टरी गोल्स। आप एक बारी इंग्लिश ज़रूर देखिए बिकॉज़ हिंदी काफ़ी टफ होती है क्योंकि ये गूगल ट्रांसलेटेड होती है। आपका थर्टीएथ क्वेश्चन आया था, the central focus on national education policy 2020 is on, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 केंद्रित है। तो आपका थर्टीएथ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, बहुविषयक और समग्र शिक्षा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ शेयर करें।
आज हम एट्थ जनवरी को हुए Ctet paper 1 के फुल थर्टी क्वेश्चन cdp के करेंगे। आपका फर्स्ट क्वेश्चन डेवलपमेंटल चेंजेस, विकासात्मक परिवर्तन है, इसमें आपका फोर्थ ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। वंशानुगत कारकों और पर्यावरणीय प्रभावों की परस्पर क्रिया है। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियोस अच्छे लगते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। और अगर आप ऐसी वीडियोस देखना चाहते हैं तो आप इस यूट्यूब चैनल को विज़िट करें। इस यूट्यूब चैनल पर 2021-22 में हुए Ctet paper 1 और पेपर 2 के मैक्सिमम शिफ्टों के सॉल्यूशंस ऑलरेडी प्रोवाइड कर दिए गए हैं। आप इस यूट्यूब चैनल को विज़िट करें और सभी शिफ्टों के सॉल्यूशंस देख लीजिए। आपका second question, dash an example of use of gross motor skills while dash requires use of fine motor skills. तो बेसिकली ग्रॉस मोटर स्किल्स को स्थूल गत्यात्मक कौशल कहते हैं और फाइन मोटर स्किल को सूक्ष्म गत्यात्मक कौशल कहते हैं। तो इसमें जो आपका ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा वो है फर्स्ट, रनिंग एंड ड्राइंग, चलना एंड चित्रकारी। आपका थर्ड क्वेश्चन आया था, which of the following, which of this child would be in the middle childhood stage. इनमें से कौन सा बच्चा मध्य बचपन की अवस्था, अवस्था में होगा? तो थर्ड का ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा फोर्थ, एक बच्चा जो तार्किक रूप से तर्क कर सकता है और संरक्षण कार्य कर सकता है। आपका फोर्थ क्वेश्चन आया था अजर्शन एंड रीजन का। तो आपका अभिकथन दिया गया था, बच्चे व्यवहार के तरीकों और अपने परिवार में रहन सहन के मूल्यों और मापदंडों को सीखते हैं। कारण दिया गया था, परिवार बच्चों के समाजीकरण का एक गौण अभिकरण है। तो इसमें आपका ऑप्शन थर्ड करेक्ट है। ए सच है लेकिन आर गलत है। आपका फिफ्थ क्वेश्चन आया था, which of the following is a correctly matched pair. निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित युग्म है? तो फिफ्थ का ऑप्शन आपका थर्ड करेक्ट हो जाएगा। मूर्त संक्रियात्मक अवस्था में बच्चा संरक्षित और वर्गीकृत करने में सक्षम है। आपका सिक्स्थ क्वेश्चन था, in Piaget cognitive development theory the process of search for balance between self and the world is referred to as. पियाजे के संज्ञानात्मक विकास सिद्धांत में स्वयं और संसार के बीच संतुलन की खोज की प्रक्रिया को कहा जाता है। तो आपका सिक्स का ऑप्शन करेक्ट होगा फर्स्ट, संतुलन। आपका सेवेंथ क्वेश्चन आया था, which of the following statements about, about Lev Vygotsky views of children is correct. बच्चों के बारे में लेव वाइगोत्स्की के विचारों में के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो आपका सेवेंथ का फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। वाइगोत्स्की ने सुझाव दिया कि बच्चों में बहुत अधिक क्षमता है जिसमें वे कार्य शामिल हैं जिन्हें वे समर्थन से कर सकते हैं। आपका एट्थ क्वेश्चन आया था, When a teacher support the child in putting together a jigsaw puzzle by giving hints and cues, she is using the construct of. जब एक शिक्षिका संकेत और संकेत देकर एक पहेली को एक साथ रखने में बच्चे का समर्थन करती है तो वह किस रचना का उपयोग कर रही है? तो आपका एट का ऑप्शन सेकंड करेक्ट हो जाएगा, मचान, स्कैफोल्डिंग। आपका नाइन्थ क्वेश्चन आया था असर्शन एंड रीजन वाला। तो अभिकथन, एक बाल केंद्रित कक्षा व्यक्तिवादी होती है और एक कठोर संरक्षित पाठ्यक्रम का अनुसरण करती है। कारण दिया गया था, बच्चा सबसे अच्छा तब सीखता है जब शिक्षक उपदेशात्मक और नियंत्रित होता है। तो इसमें आपका ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, दोनों ए और आर गलत हैं। आपका टेंथ क्वेश्चन दिया गया था, which of the following characterize, characterize as a progressive classroom. निम्नलिखित में से कौन एक प्रगतिशील कक्षा की विशेषता है? तो आपका टेंथ का ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। तीसरा, गतिविधियों कार्यों को करते समय बच्चों का मूल्यांकन किया जाता है। आपका eleventh question, Amit reasons that we can change laws if they do not meet the needs of the society, but it should be done through mutual agreement and democratic process. According to Lawrence Kohlberg, at which stage of moral reasoning does Amit come under? Amit एक अमित का तर्क है कि हम कानूनों को बदल सकते हैं यदि वे समाज की ज़रूरतों को पूरा नहीं करते हैं, लेकिन यह आपसी सहमति और लोकतांत्रिक प्रक्रिया के माध्यम से किया जाना चाहिए। लॉरेंस कोलबर्ग के अनुसार अमित नैतिक तर्क के किस चरण में आता है? तो आपका इलेवेंथ का ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। दूसरा, सामाजिक अनुबंध अभिविन्यास, सोशल कॉन्ट्रैक्ट ओरिएंटेशन। आपका ट्वेल्थ क्वेश्चन आया था, in Howard Gardner theory persons high on dash intelligence have finer sensibilities regarding their identity, human existence and meaning of life. Howard Gardner के सिद्धांत में डैश बुद्धि पर उच्च व्यक्तियों में उनकी पहचान, मानव अस्तित्व और जीवन के अर्थ के बारे में बेहतर संवेदनशीलता होती है। तो आपका ट्वेल्थ का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, अंतः वैयक्तिक, इंट्रापर्सनल। आपका थर्टींथ क्वेश्चन आया था, a five year old girl utters this is not for me, girl do not play with cars, on getting a car as a gift this is an indication of. पाँच साल की बच्ची बोली ये मेरे लिए नहीं है, उपहार के रूप में कार मिलने पर लड़कियाँ कारों से नहीं खेलती हैं, यह इस बात का संकेत है। तो आपका थर्टींथ का ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। तीसरा, जेंडर स्टीरियोटाइपिंग, ये जेंडर बायस को शो करता है। आपका फोर्टींथ क्वेश्चन आया था, which of the following is an effective strategy to cater to cultural and linguistic differences in the class. कक्षा में सांस्कृतिक और भाषाई अंतर को पूरा करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी एक प्रभावी रणनीति है? तो आपका फोर्टीन्थ का ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। फोर्थ, विभिन्नताओं को अभाव के रूप में देखना, Recognize that difference are not defects. आपका fifteenth question, national education policy 2020 suggest that assessment. राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 बताती है कि मूल्यांकन। तो आपका फिफ्टींथ का ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। दूसरा, एक निश्चित अवधि में बच्चे की प्रगति का पता लगाना महत्वपूर्ण है। आपका sixteenth question, inclusive education requires, समावेशी शिक्षा की आवश्यकता है। तो आपका सिक्सटीन्थ का ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। दूसरा, व्यक्तिगत मतभेदों पर विचार और सम्मान। आपका seventeenth question, which of the following behaviour is an identifier of dyslexia. निम्नलिखित में से कौन सा व्यवहार डिसलेक्सिया का पहचान करता है? तो आपका सेवनटीन्थ का ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। फर्स्ट, बी को डी, ट्वेंटी वन को ट्वेल्व के रूप में लिखना। आपका eighteenth question, students having autism can be identify by challenges they faces in. Autism से पीड़ित छात्रों की पहचान उनके सामने आने वाली चुनौतियों से की जा सकती है। तो आपका एटीन्थ का ऑप्शन पहला करेक्ट हो जाएगा, अभिव्यंजक और ग्रहणशील संचार में चुनौती, एक्सप्रेसिव एंड रिसेप्टिव कम्युनिकेशन। आपका nineteenth question, successful inclusion of students with locomotor disabilities requires, locomotor विकलांग छात्रों के सफल समावेश की आवश्यकता है। आपका नाइनटीन्थ का ऑप्शन फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा, सुलभ अवसंरचना, एक्सेसिबल इंफ्रास्ट्रक्चर। आपका twentieth question, which of the following practice will be helpful in inclusion of students with diverse learning preferences. निम्नलिखित में से कौन सा अभ्यास विविध अधिगम प्राथमिकताओं वाले छात्रों को शामिल करने में सहायक होगा? तो आपका ट्वेंटियथ का सेकंड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, आसपास के खतरों और विकर्षणों को कम करें, minimise threats and distractions in the surroundings. आपका twenty first question, students learn through self initiated activity while actively engaging in discussions in a classroom based on. कक्षा में चर्चाओं में सक्रिय रूप से संलग्न रहते हुए छात्र स्व आरंभिक गतिविधि के माध्यम से सीखते हैं। तो आपका ट्वेंटी फर्स्ट का थर्ड ऑप्शन सही हो जाएगा, सामाजिक रचनात्मकता। आपका ट्वेंटी सेकेंड क्वेश्चन आया था, मीनिंगफुल लर्निंग, सार्थक सीख। तो आपका बाईस का उत्तर होगा चौथा, फोर्थ, विश्लेषण, आलोचनात्मक सोच और समस्या समाधान की प्रक्रिया शामिल है। Involve the process of analysis, critical thinking and problem solving. आपका twenty third question, which of the following has not been advocated in the national education policy twenty twenty. राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 में निम्नलिखित में से किसकी वकालत नहीं की गई है? तो आपका तेईस का option fourth is correct. Second, third, fourth. योगात्मक मूल्यांकन, पाठ्यक्रम सामग्री बढ़ाना, प्रौद्योगिकी के उपयोग में कमी। ट्वेंटी फोर्थ आपका क्वेश्चन आया था, which of the following is a correctly matched pair of response and goal orientation. निम्नलिखित में से कौन सा प्रतिक्रिया और लक्ष्य अभिविन्यास की सही सुमेलित जोड़ी है? तो आपका ट्वेंटी फोर्थ का ऑप्शन फर्स्ट पहला करेक्ट हो जाएगा। विशेष रुचि के क्षेत्र में किसी की क्षमता में सुधार के लिए कार्यपत्रक करना, दृष्टिकोण उन्मुख महारत लक्ष्य, doing a worksheet to improve one's competence in domain of particular interest approach oriented mastery goals. आपका twenty fifth question, in order to facilitate students learning a teacher should, विद्यार्थी के अधिगम को सुगम बनाने के लिए एक शिक्षक को चाहिए। तो आपका ट्वेंटी फिफ्थ का फोर्थ ऑप्शन सही हो जाएगा। बच्चे जो पहले से जानते हैं उसके साथ जुड़ाव को सक्षम करें। Enable linkage with what the children already know. आपका twenty six question, which of the following is a constructive approach for dealing with the misconceptions carried by students. निम्नलिखित में से कौन छात्रों द्वारा की गई गलतफहमियों से निपटने के लिए एक रचनात्मक दृष्टिकोण है? तो आपका ट्वेंटी सिक्स का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा। गलत धारणाओं का मुकाबला करने के लिए प्रयोग और अवलोकन के अवसर दें। आपका ट्वेंटी सेवेंथ क्वेश्चन था, which of the following is useful in facilitating conceptual understanding of a task among students. निम्नलिखित में से कौन छात्रों के बीच किसी कार्य की अवधारणात्मक समझ को सुगम बनाने में सहायक है? तो ट्वेंटी सेवेंथ का ऑप्शन आपका दूसरा सही हो जाएगा, चर्चा और संवाद। आपका twenty eighth question, for effective to take place a teacher should activate. प्रभावी होने के लिए एक शिक्षक को सक्रिय करना चाहिए। तो ट्वेंटी एट का ऑप्शन आपका दूसरा सही हो जाएगा, बच्चों में क्षमता का बढ़ता विकास। आपका twenty nine question, which of the following is not an example of extrinsic motivation. निम्नलिखित में से कौन बाह्य अभिप्रेरणा का उदाहरण नहीं है? तो आपका ट्वेंटी नाइन्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा। ज्ञान प्राप्त करने के लिए वाद विवाद समाज में शामिल होना, joining debate society to gain knowledge. आपका थर्टी क्वेश्चन आया था, dash is likely to dash students achievement. Dash के इस्तेमाल से विद्यार्थियों की उपलब्धि में डैश होने की संभावना है। तो आपका थर्टीएथ का क्वेश्चन, थर्टीएथ का ऑप्शन सही हो जाएगा, सामाजिक सहयोग और वृद्धि, सोशल कोलैबोरेशन कॉमा इनहेंस। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें।
आज हम टेंथ जनवरी को हुए Ctet 2021 paper 1 के फुल थर्टी क्वेश्चंस cdp के कंप्लीट करेंगे। तो आपका पहला क्वेश्चन आया था, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? आप इसमें ज़रूर फोकस कीजिए, सही नहीं है पूछा गया है या सही है पूछा गया है। तो इसमें पूछा गया है सही नहीं है, वो कथन आपको बताना है। तो आपका पहले का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, विकास केवल आनुवंशिकता से प्रभावित होता है।
दोस्तों, अगर आपको ये वीडियोस अच्छे लगते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। और अगर आप ऐसी वीडियोस देखना चाहते हैं तो आप इस यूट्यूब चैनल को विज़िट करें। इस यूट्यूब चैनल पर 2021-22 में हुए Ctet paper 1 और पेपर 2 के मैक्सिमम शिफ्टों के सॉल्यूशंस ऑलरेडी प्रोवाइड कर दिए गए हैं। आप इस यूट्यूब चैनल को विज़िट करें और सभी शिफ्टों के सॉल्यूशंस देख लीजिए।
तो आपका सेकंड क्वेश्चन आया था, निम्नलिखित में से कौन सा भाषा अर्जन के लिए संवेदनशील काल है? तो आपका सेकंड का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, प्रारंभिक बचपन, अर्ली चाइल्डहुड। आपका थर्ड क्वेश्चन आया था, डैश और डैश बच्चों के समाजीकरण के लिए माध्यमिक एजेंसियां हैं। तो आपका तीसरे का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, स्कूल धर्म, स्कूल रिलीजन। आपका फोर्थ क्वेश्चन आया था, जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत में बच्चों द्वारा संरक्षण प्राप्त किया जाता है। तो आपका फोर्थ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, मूर्त संक्रियात्मक, कंक्रीट ऑपरेशनल स्टेज। आपका फिफ्थ क्वेश्चन आया था, जो बच्चे ठोस परिचालन चरण में ठोस परिचालन चरण में हैं उनके लिए शिक्षकों को यह नहीं करना चाहिए। तो आपका फिफ्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा। ऐसी समस्याएं दीजिए जिनके लिए अमूर्तन की आवश्यकता होती है। Give problems that require abstraction. आपका सिक्स्थ क्वेश्चन आया था, चार से पाँच साल के बच्चे अक्सर खुद से बात करते हैं, लेव वाइगोत्स्की के अनुसार यह बात। तो आपका सिक्स्थ का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा। उन्हें अपनी सोच को विनियमित करने में मदद करता है, helps them to regulate their own thinking. आपका सेवेंथ क्वेश्चन आया था, किसने इस बात पर जोर दिया कि सामाजिक और सांस्कृतिक संदर्भ के बिना व्यक्तिगत विकास को नहीं समझा जा सकता है? तो आपका फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, लेव वाइगोत्स्की। आपका एट्थ क्वेश्चन आया था, लॉरेंस कोलबर्ग के नैतिक सिद्धांत के किस चरण में व्यक्तियों का तर्क है कि केवल समाज ही, व्यक्ति नहीं, यह निर्धारित कर सकता है कि क्या सही है? तो आपका एट्थ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, प्राधिकरण और सामाजिक व्यवस्था अभिविन्यास बनाए रखना, सोशल ऑर्डर मेंटेनिंग ओरिएंटेशन। आपका नाइन्थ क्वेश्चन आया था, हावर्ड गार्डनर द्वारा प्रस्तावित लॉजिको मैथमेटिकल इंटेलिजेंस में निम्नलिखित में से कौन सा विवरण फिट बैठता है? तो आपका नाइन्थ का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, वैज्ञानिक रूप से मुद्दों की तर्क और जांच करके समस्याओं का विश्लेषण करने की क्षमता।
आपका टेंथ क्वेश्चन आया था, एक प्रगतिशील कक्षा में सीखता है, तो आपका टेंथ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, बातचीत और संवाद के माध्यम से होता है। तो आपका इलेवेंथ क्वेश्चन अजर्शन और रीज़न वाला आया था, तो आपका अभिकथन दिया गया था, गणित के शिक्षकों को कक्षा में लड़कियों से बहुत कम अपेक्षाएँ रखनी चाहिए, लड़कियों में गणित को समझने की आनुवांशिक क्षमता नहीं होती है। तो आपका इलेवेंथ का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, दोनों ए और आर गलत हैं, both A and R are false. आपका ट्वेल्थ क्वेश्चन आया था, भाषाओं के संदर्भ में राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 इस पर बल देती है, तो आपका ट्वेल्थ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, बहुभाषावाद मल्टीलिंगुइज्म। आपका थर्टींथ क्वेश्चन आया था, मूल्यांकन का उद्देश्य है, तो आपका थर्टींथ का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा। सीखने की प्रक्रिया में शिक्षार्थियों का समर्थन करने के तरीकों का पता लगाएँ। आपका फोर्टींथ क्वेश्चन आया था, which of the following questions promotes critical thinking, निम्नलिखित में से कौन सा प्रश्न आलोचनात्मक सोच को बढ़ावा देता है? तो आपका फोर्टींथ का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा। शहरीकरण और वैश्वीकरण विभिन्न सामाजिक आर्थिक स्तर लोगों को प्रभावित करने वाले विभिन्न तरीकों का विश्लेषण करें। आपका फिफ्टींथ क्वेश्चन आया था, शिक्षार्थियों के बीच व्यक्तिगत मतभेदों को पूरा करने के लिए एक शिक्षक को चाहिए, तो आपका फिफ्टींथ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा। शिक्षार्थियों द्वारा उनके साथ उपयोग किए गए पिछले अनुभवों का निर्माण करें। आपका सिक्सटींथ क्वेश्चन आया था, एक समावेशी कक्षा में, तो आपका सिक्सटींथ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, छात्र समान रूप से पढ़ते और विकसित होते हैं। आपका सेवनटीन्थ क्वेश्चन आया था, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के छात्रों की शिक्षा के संबंध में शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 के खंड 12 द्वारा निम्नलिखित में से किसकी सिफारिश की गई है? तो आपका सेवनटीन्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, निजी स्कूलों में आरक्षण। आपका एटीन्थ क्वेश्चन आया था, निम्नलिखित में से कौन सी सीखने की अक्षमता गणितीय गणना करने की क्षमता को सीधे प्रभावित करती है? तो आपका एटीन्थ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, डिस्कैलकुलिया।
आपका नाइनटीन क्वेश्चन आया था, inclusion of students with diverse learning needs requires, विविध शिक्षण आवश्यकताओं वाले छात्रों को शामिल करने की आवश्यकता है। आपका नाइनटीन्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, लचीला पाठ्यक्रम, फ्लेक्सिबल करिकुलम। आपका ट्वेंटियथ क्वेश्चन आया था, प्रतिभाशाली छात्रों की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए निम्नलिखित में से कौन एक प्रभावी रणनीति है? तो आपका ट्वेंटियथ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, उन्हें चुनौतीपूर्ण और उच्च क्रम के कार्य सौंपें। आपका ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन आया था, छात्रों के बीच सीखने की सुविधा प्रदान करते समय शिक्षक को निम्नलिखित में से किस रणनीति से बचना चाहिए? तो आपका ट्वेंटी फर्स्ट का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, निष्क्रिय नकल, निष्क्रिय नकल, पैसिव इमिटेशन। आपका ट्वेंटी सेकेंड क्वेश्चन आया था, अर्थपूर्ण अधिगम को सुगम बनाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा संसाधन का तत्व है? तो आपका ट्वेंटी सेकेंड का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, विस्तार, इलेबोरेशन। आपका ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन आया था, एक नया विषय पढ़ाना शुरू करने से पहले एक शिक्षक के लिए यह जानना महत्वपूर्ण है। तो आपका ट्वेंटी थर्ड का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, first, second, third and fourth. बच्चे पहले से क्या जानते हैं, आमतौर पर गलत धारणाएं आयोजित की जाती हैं। विषय सीखने के लिए पूर्व अपेक्षाएं, छात्रों की पसंदीदा सीखने की शैली। आपका ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन आया था, निम्नलिखित में से किसको सीखने के लिए रचनावादी दृष्टिकोण द्वारा बढ़ावा दिया जाता है? तो आपका ट्वेंटी फोर्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, पूछताछ आधारित शिक्षा, इंक्वायरी बेस्ड लर्निंग। आपका ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन आया था, एक शिक्षक विद्यार्थियों को अपनी सोच प्रक्रियाओं के बारे में सोचने के लिए कह रहा है, वह छात्रों के बीच किस तरह के कौशल विकसित करने पर ध्यान केंद्रित कर रही है? तो आपका ट्वेंटी फिफ्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, मेटा कॉग्निटिव, मेटा संज्ञानात्मक। आपका ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन आया था, the strategy to remember a long string of letters by grouping that into memorable and meaningful parts is called. तो आपका ट्वेंटी सिक्स का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, चंकिंग।
आपका ट्वेंटी सेवेंथ क्वेश्चन आया था, लक्ष्य प्राप्त करने के लिए पहले से सीखे गए नियमों के सरल अनुप्रयोग से परे जाकर एक नए स्पष्टीकरण तैयार करना और परिणामों का मूल्यांकन इसके महत्वपूर्ण भाग हैं। आपका ट्वेंटी सेवेंथ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, समस्या समाधान, प्रॉब्लम सॉल्विंग। आपका ट्वेंटी एट्थ क्वेश्चन अजर्शन और रीज़न वाला आया था, तो आपका अभिकथन दिया गया था, शिक्षक को विशेष अवधारणाओं से संबंधित गलत धारणाओं और छात्रों द्वारा आयोजित वैकल्पिक अवधारणाओं को अनदेखा करना चाहिए। कारण दिया गया था, भ्रांतियाँ अत्यंत गलत हैं और तर्कहीन चिंतन प्रक्रिया का प्रतिनिधित्व करती हैं। तो आपका ट्वेंटी एट्थ का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, दोनों ए और आर गलत हैं। आपका ट्वेंटी नाइन्थ क्वेश्चन आया था, current psychological theories of emotion conceptualize the relation between cognitive and emotional processes as. तो आपका ट्वेंटी नाइन्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा। आपका थर्टीएथ क्वेश्चन आया था, students feel motivated to learn when task is. जब कार्य होता है तो छात्र सीखने के लिए प्रेरित महसूस करते हैं। तो आपका थर्टीएथ का ऑप्शन दूसरा करेक्ट हो जाएगा, उनकी वास्तविक दुनिया से जुड़ा, connected to their real world. अगर आपको ये वीडियोस अच्छे लगते हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, वीडियो को लाइक करें। आज हम एलेवेंथ जनवरी को हुए Ctet 2021 paper 1 के फुल 30 क्वेश्चन cdp के कंप्लीट करेंगे। तो आपका पहला क्वेश्चन आया था अजर्शन एंड रीज़न वाला। तो आपका अभिकथन दिया गया था, एक बच्चे के विकास की प्रगति को कुछ उम्र के कुछ उम्र के अन्य बच्चों के साथ उसके विकास की दर की तुलना करके सटीक रूप से मापा जा सकता है। कारण दिया गया था, पैटर्न और बच्चों के विकास की दर एक समान है और सभी संस्कृतियों में सभी बच्चों के लिए एक समान रहती है। तो आपका फर्स्ट का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, दोनों ए और आर गलत हैं। आपका सेकंड क्वेश्चन आया था, एक बच्चा फुटबॉल खेलना सीखने से पहले कूदना सीखता है, यह विकास के किस सिद्धांत को दर्शाता है? तो आपका सेकंड का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, सेफेलोकॉडल।
दोस्तों, अगर आपको ये वीडियोस अच्छे लगते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा और अगर आप ऐसी वीडियोस देखना चाहते हैं तो आप इस यूट्यूब चैनल को विज़िट करें। इस यूट्यूब चैनल पर 2021-22 में हुए Ctet paper 1 और पेपर 2 के मैक्सिमम शिफ्टों के सॉल्यूशंस ऑलरेडी प्रोवाइड कर दिए गए हैं। आप इस यूट्यूब चैनल को विज़िट करें और सभी शिफ्टों के सॉल्यूशंस देख लीजिए।
आपका थर्ड क्वेश्चन आया था, which of the following statements about development is not correct.
विकास के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो, तो आपका तीसरा करेक्ट हो जाएगा। विकास की दर एक समान और सार्वभौमिक है। आपका फोर्थ क्वेश्चन आया था अजर्शन एंड रीजन वाला, तो आपका अभिकथन दिया गया था, बच्चे अपनी संस्कृति के अनुसार उचित व्यवहार करने के तरीके अपने मित्र, मीडिया और अन्य स्रोतों से सीखते हैं। कारण दिया गया था, समाजीकरण एक जटिल प्रक्रिया है जो विभिन्न औपचारिक और अनौपचारिक माध्यमों से होती है। तो आपका फोर्थ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा। ए और आर दोनों सत्य हैं और आर ए की सही व्याख्या है। आपका फिफ्थ क्वेश्चन आया था, for child who are in concrete operational stage teachers should, जो बच्चे मूर्त संक्रियात्मक चरण में हैं उनके लिए शिक्षकों को चाहिए। तो आपका फिफ्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा। तेजी से जटिल स्तरों पर वस्तुओं और विचारों को वर्गीकृत करने के अवसर प्रदान करें। आपका सिक्स्थ क्वेश्चन आया था, जीन पियाजे के अनुसार संज्ञानात्मक विकास की किस अवस्था में बच्चा यह समझता है कि वस्तुओं को दर्शाने के लिए प्रतीकों का प्रयोग किया जा सकता है। साइकिल अनुपस्थित होने पर भी एक छवि उत्पन्न करेगी। तो आपका सिक्स्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, प्री ऑपरेशनल स्टेज। आपका सेवेंथ क्वेश्चन आया था, मानव अपने दम पर तीन अंकों की संख्याओं को जोड़ने के लिए संघर्ष करता है, लेकिन शिक्षा के समर्थन से ऐसा करने में सक्षम है। लेव वाइगोत्स्की के सिद्धांत में यह हाईलाइट करता है। तो आपका सेवेंथ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा। समीपस्थ विकास का क्षेत्र, जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट। आपका एट्थ क्वेश्चन आया था, लेव वाइगोत्स्की के अनुसार अधिगम है। तो आपका एट्थ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा। ज्ञान के निर्माण की एक सक्रिय प्रक्रिया, an active process of constructing knowledge. आपका नाइन्थ क्वेश्चन आया था, आशना अच्छा करती है क्योंकि वह चाहती है कि दूसरे लोग उसे अच्छे के रूप में देखें। लॉरेंस कोलबर्ग के अनुसार वह नैतिक विकास की किस अवस्था में है? तो आपका नाइन्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, पारंपरिक कन्वेंशनल। आपका टेंथ क्वेश्चन आया था, इन प्रोग्रेसिव एजुकेशन, प्रगतिशील शिक्षा में। तो आपका टेंथ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा। सीखने का एक सामाजिक चरित्र होता है, learning has a social character. आपका इलेवेंथ क्वेश्चन आया था, एनईपी 2020 एम्फसाइजेस ऑन, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 पर बल दिया गया है। तो आपका इलेवेंथ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, लचीली बहुस्तरीय गतिविधि आधारित शिक्षा। आपका ट्वेल्थ क्वेश्चन आया था, हावर्ड गार्डनर द्वारा प्रस्तावित इंटरपर्सनल इंटेलिजेंस में निम्नलिखित में से कौन सा विवरण फिट बैठता है? तो आपका ट्वेल्थ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, दूसरों के इरादे और इच्छाओं को समझने की क्षमता।
आपका थर्टींथ क्वेश्चन आया था, वैगोत्स्की रचनावाद में डैश एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। तो आपका थर्टींथ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, भाषा, लैंग्वेज। आपका फोर्टींथ क्वेश्चन आया था, which of the following tools should a teacher use to assess children's learning. बच्चों के सीखने का आकलन करने के लिए शिक्षक को निम्नलिखित में से किस उपकरण का उपयोग करना चाहिए? तो आपका फोर्टींथ का ऑप्शन तीसरा करेक्ट हो जाएगा, फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड और फोर्थ। कक्षा बातचीत, परियोजनाएं, पोर्टफोलियो, स्वमूल्यांकन। आपका फिफ्टींथ क्वेश्चन आया था, the purpose of assessment as per the NEP 2020 is to provide information on. राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अनुसार मूल्यांकन का उद्देश्य के बारे में जानकारी प्रदान करना है। तो आपका फिफ्टींथ का ऑप्शन तीसरा करेक्ट हो जाएगा। छात्र की विफलता की सही पहचान करने के लिए सीखने में अंतराल और कमियां। आपका सिक्सटींथ क्वेश्चन आया था, which of the following practices practice is a barrier to inclusion. निम्नलिखित में से कौन सी प्रथा समावेशन में बाधक है? तो आपका सिक्सटींथ का ऑप्शन दूसरा करेक्ट हो जाएगा। सामग्री केवल कुछ छात्रों की ज़रूरतों को पूरा करने के लिए डिज़ाइन की गई है। आपका सेवनटीन्थ क्वेश्चन आया था, निम्नलिखित में से कौन हाशिए के समूहों के छात्रों को समूहों के छात्रों को शामिल करने में बाधा उत्पन्न करता है? तो आपका सेवनटीन्थ का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, सामाजिक कलंक। Which of the following creates barrier to inclusion of students from marginalised groups? तो आपका सेवनटीन्थ का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, सोशल स्टिग्मा। आपका एटीन्थ क्वेश्चन आया था, which of the following learning disability directly affects the ability to write coherently. निम्नलिखित में से कौन सी सीखने की अक्षमता सुसंगत रूप से लिखने की क्षमता को सीधे प्रभावित करती है? तो आपका एटीन्थ का ऑप्शन दूसरा करेक्ट हो जाएगा, डिस्ग्राफिया। आपका नाइनटीन्थ क्वेश्चन आया था, निम्नलिखित में से कौन सा अभ्यास श्रवण शिक्षार्थियों के सफल समावेश में बाधा उत्पन्न करेगा? तो आपका नाइनटीन्थ का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, सत्रीय कार्यों के लिए मौखिक निर्देश दें। आपका ट्वेंटियथ क्वेश्चन आया था, निम्नलिखित में से कौन प्रतिभाशाली छात्र की विशेषता है? तो आपका ट्वेंटियथ का ऑप्शन तीसरा करेक्ट हो जाएगा, सोच में सटीकता की आवश्यकता। आपका ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन आया था, एक शिक्षिका अपने विद्यार्थियों में बोध कौशल को सुगम बनाना चाहती है, इस उद्देश्य के लिए उसे निम्नलिखित में से किससे बचना चाहिए? तो आपका ट्वेंटी फर्स्ट का ऑप्शन दूसरा करेक्ट हो जाएगा, संदर्भहीन करना।
आपका ट्वेंटी सेकेंड क्वेश्चन आया था, एक अवधारणा के छात्रों के सीखने की सुविधा के लिए एक शिक्षक को चाहिए, तो आपका ट्वेंटी सेकेंड का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा। नियमों को समझने और अवधारणा की विशेषताओं को परिभाषित करने पर ध्यान दें। आपका ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन आया था, निम्नलिखित में से कौन सा कारक शैक्षणिक प्रदर्शन में छात्रों की फल विफलता के लिए जिम्मेदार नहीं है? तो आपका ट्वेंटी थर्ड का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, जिज्ञासा। आप ज़रूर ध्यान दीजिए क्वेश्चन में पूछा क्या गया है, नहीं है या है, क्योंकि लोग इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं और गलत कर देते हैं, क्योंकि लोग जल्दी जल्दी पढ़ते हैं और उस पर ज़्यादा ध्यान नहीं देते हैं और क्वेश्चन का आंसर गलत कराते हैं। आपका ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन आया था, एक अवधारणा को पढ़ाते समय एक शिक्षक एक उदाहरण दे रहा है जिसमें उस अवधारणा से जुड़ी श्रेणी की सबसे महत्वपूर्ण मूल विशेषताएं हैं, ऐसे उदाहरण को कहा जाता है। तो आपका ट्वेंटी फोर्थ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, एक प्रोटोटाइप। आपका ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन आया था, एक निर्दिष्ट लक्ष्य तक पहुँचने के लिए छात्रों को उनकी संज्ञानात्मक क्षमताओं पर चिंतन करने के लिए प्रोत्साहित करके एक शिक्षक निम्नलिखित के विकास को सुगम बना रहा है। तो आपका ट्वेंटी फिफ्थ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, मेटा अनुभूति, मेटा कॉग्निशन। आपका ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन आया था, शिक्षण अधिगम प्रक्रिया की संकल्पना करते समय राष्ट्रीय पाठचर्या ढांचा 2005 निम्नलिखित के महत्व पर बल देता है। तो आपका ट्वेंटी सिक्स का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, सक्रिय जुड़ाव और बातचीत पर, एक्टिव एंगेजमेंट एंड इंटरेक्शंस। आपका ट्वेंटी सेवेंथ क्वेश्चन आया था, किसी समस्या को हल करने में विद्यार्थियों की मदद करने के लिए शिक्षक को चाहिए। तो आपका ट्वेंटी सेवेंथ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, संकेत दें कि गतिविधियों से संबंधित schema, give cues that activities that relevant schemas. आपका ट्वेंटी एट्थ क्वेश्चन आया था असर्शन एंड रीजन वाला, तो आपका अभिकथन दिया गया था, शिक्षण अधिगम प्रक्रिया के दौरान एक शिक्षक को छात्रों को उनकी गलत धारणाओं और वैकल्पिक अवधारणाओं को साझा करने का अवसर देना चाहिए। कारण दिया गया था, भ्रांतियाँ और वैकल्पिक अवधारणाएँ हमेशा आधारहीन होती हैं और सीखने की प्रक्रिया में महत्वहीन होती हैं। तो आपका ट्वेंटी एट्थ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, ए सच है लेकिन आर गलत है। आपका ट्वेंटी नाइन्थ क्वेश्चन आया था, सीखी हुई लाचारी तब होती है जब एक छात्र यह मानता है कि, तो आपका ट्वेंटी नाइन्थ का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, शैक्षणिक गतिविधियों के परिणाम अनियंत्रित होते हैं।
The outcomes of academic activities are uncontrollable. आपका थर्टीएथ क्वेश्चन आया था, निम्नलिखित में से कौन आंतरिक प्रेरणा का उदाहरण है? तो आपका थर्टीएथ का ऑप्शन दूसरा करेक्ट हो जाएगा, किसी गतिविधि में रुचि के कारण अध्ययन करना। अगर आपको ये वीडियोस अच्छे लगते हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। आज हम ट्वेल्थ जनवरी को हुए Ctet 2021 paper 1 के फुल 30 क्वेश्चंस cdp के कंप्लीट करेंगे। आपका पहला क्वेश्चन आया था असर्शन एंड रीज़न वाला, तो आपका अभिकथन दिया गया था, रूमी 18 महीने में 2 शब्द का उच्चारण कर सकती है, जबकि पूजा ने 24 महीने में ऐसा किया, इसलिए पूजा निश्चित रूप से विकास में देरी कर रही है। कारण दिया गया था, विकासात्मक माइलस्टोन बच्चों के लिए निर्धारित लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए सटीक आयु की सटीक भविष्यवाणी करते हैं। तो आपका पहले का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, दोनों ए और आर गलत हैं। आपका सेकंड क्वेश्चन आया था, middle childhood refers to the period from, मध्य बाल्यावस्था से तात्पर्य है। तो आपका सेकंड का ऑप्शन तीसरा करेक्ट हो जाएगा, 6 से 11 वर्ष।
दोस्तों, अगर आपको ये वीडियोस अच्छे लगते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा और अगर आप ऐसी वीडियोस देखना चाहते हैं तो आप इस यूट्यूब चैनल को विज़िट करें। इस यूट्यूब चैनल पर 2021-22 में हुए Ctet paper 1 और पेपर 2 के मैक्सिमम शिफ्टों के सॉल्यूशंस ऑलरेडी प्रोवाइड कर दिए गए हैं। आप इस यूट्यूब चैनल को विज़िट करें और सभी शिफ्टों के सॉल्यूशंस देख लीजिए।
आपका थर्ड क्वेश्चन आया था, a 5 year old child can, 5 साल का बच्चा कर सकता है। तो आपका थर्ड का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा। लक्ष्य निर्देशित व्यवहार शुरू करें और प्रतीकात्मक खेल में संलग्न हो। आपका फोर्थ क्वेश्चन आया था, डैश बच्चों के प्राथमिक समाजीकरण के लिए जिम्मेदार है। तो आपका फोर्थ का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, परिवार। आपका फिफ्थ क्वेश्चन आया था, पियाजियन सिद्धांत में वह प्रक्रिया जिसमें एक बच्चा नए अनुभव को समझने के लिए अपने स्मी-, अपने स्कीमा को रूपांतरित और संशोधित करता है कहलाती है। तो आपका फिफ्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, आवास, अकोमोडेशन। आपका सिक्स्थ क्वेश्चन आया था, अप्सा एक आलू की चिप पकड़ती है और कहती है तितली। जीन पियाजे के अनुसार इस प्रक्रिया का प्रतीकात्मक विचार किसकी विशेषता है? तो आपका सिक्स्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, पूर्व संचालन चरण, प्री ऑपरेशनल स्टेज। आपका सेवेंथ क्वेश्चन आया था, लेव विगोत्स्की बच्चों के संज्ञानात्मक विकास को प्रभावित करने में किन कारकों को महत्वपूर्ण मानते हैं? तो आपका सेवेंथ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, फर्स्ट एंड सेकंड, भाषा और संस्कृति। आपका एट्थ क्वेश्चन आया था, लेव विगोत्स्की का सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत शिक्षण अधिगम पर बल देता है। तो आपका एट्थ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, सहकर्मी बातचीत और मचान। आपका नाइन्थ क्वेश्चन आया था, बाल केंद्रित कक्षा में शिक्षक की भूमिका होती है। तो आपका नाइन्थ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा। सीखने को बढ़ावा देने के लिए एक सहयोगी कक्षा का लोकाचार बनाएं। आपका टेंथ क्वेश्चन आया था, लॉरेंस कोलबर्ग के नैतिक विकास के सिद्धांत में सामाजिक अनुबंध अभिविन्यास के चरण को रेखांकित करने वाले तर्क की पहचान करें। तो आपका टेंथ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा। कानून और नियम मानवीय उद्देश्यों को आगे बढ़ाने आगे बढ़ाने के लिए लचीले साधन हैं। आपका इलेवेंथ क्वेश्चन आया था, हावर्ड गार्डनर के बहुबुद्धि के सिद्धांत में डैश बुद्धि पर उच्च व्यक्ति आसानी से अमूर्त तर्क में संलग्न हो सकते हैं और समस्याओं को हल करने के लिए प्रतीकों में हेरफेर कर सकते हैं। तो आपका इलेवेंथ का ऑप्शन तीसरा करेक्ट हो जाएगा, तार्किक गणितीय, लॉजिको मैथमेटिकल। आपका ट्वेल्थ क्वेश्चन आया था, भारत में अधिकांश कक्षाएं बहुभाषी हैं और इसे शिक्षक द्वारा डैश के रूप में देखा जाना चाहिए। तो आपका ट्वेल्थ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, एक संसाधन। आपका थर्टींथ क्वेश्चन आया था, एक शिक्षक हमेशा लड़कों को फर्नीचर को हिलाने जैसे कार्य करने के लिए कहता है और लड़कियों को कक्षा को साफ सुथरा रखने के लिए। यह धारणा उचित नहीं है क्योंकि यह एक उदाहरण है। तो आपका थर्टींथ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, लिंग स्टीरियोटाइप, ये आपके जेंडर बायस को शो करता है। आपका फोर्टींथ क्वेश्चन आया था, आकलन के संदर्भ में राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 का प्रस्ताव है। तो आपका फोर्टींथ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, विश्लेषण और आलोचनात्मक सोच जैसे उच्च क्रम के कौशल का परीक्षण। आपका फिफ्टींथ क्वेश्चन आया था, अपनी कक्षा में व्यक्तिगत मतभेदों को प्रभावी ढंग से दूर करने के लिए एक शिक्षक को चाहिए। तो आपका फिफ्टींथ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, पहचाने की मतभेद घाटे नहीं हैं। Recognise that differences are not deficits. आपका सिक्सटींथ क्वेश्चन आया था, इंक्लूसिव एजुकेशन रिक्वायर्स, समावेशी शिक्षा की आवश्यकता है। तो आपका सिक्सटींथ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, प्रवाहकीय सीखने का माहौल, कंडक्टिव लर्निंग इन्वायरमेंट। आपका सेवनटीन्थ क्वेश्चन आया था, attention deficit hyper activity disorder से पीड़ित छात्रों की पहचान उनके सामने वाली चुनौतियों से की जा सकती है। तो आपका सेवनटीन्थ का ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, दूसरा।
किसी दिए गए कार्य को लंबे समय तक जारी रखना। आपका एटीन्थ क्वेश्चन आया था, पढ़ने में सीखने में, पढ़ने में सीखने में कठिनाई वाले छात्रों के सफल समावेश की आवश्यकता है। तो आपका एटीन्थ का ऑप्शन दूसरा करेक्ट हो जाएगा, भाषा विषयों से उचित छूट। आपका नाइनटीन्थ क्वेश्चन आया था, उपकरणों और सहायक प्रौद्योगिकी तथा पहुंच को अनुकूलित करने में, करने से निम्नलिखित को शामिल करने में मदद मिलेगी। तो आपका नाइनटीन्थ का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा। फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ। दृष्टि की हानि वाले छात्र, attention deficit hyper active disorder वाले छात्र, सेलेब्रल पाल्सी वाले छात्र, असाधारण प्रतिभा वाले छात्र। आपका ट्वेंटियथ क्वेश्चन आया था, निर्दिष्ट विकलांगता वाले छात्रों को शामिल करने के लिए उपयुक्त आवास रणनीति रणनीति का निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा सही ढंग से मेल खाता है? तो आपका ट्वेंटियथ का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा। भाषण हानि, धैर्य दिखाएं और प्रतिक्रिया देने के लिए पर्याप्त समय दें। आपका ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन आया था, लर्निंग इज इफेक्टिव व्हेन, सीखना तब प्रभावी होता है जब। तो आपका ट्वेंटी फर्स्ट का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा। छात्रों को अपने स्वयं के सीखने के लक्ष्य निर्धारित करने के अवसर दिए जाते हैं। आपका ट्वेंटी सेकेंड क्वेश्चन आया था, constructivist approach of teaching learning, शिक्षण अधिगम का रचनावादी दृष्टिकोण है। तो आपका ट्वेंटी सेकेंड का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा। अधिगम को अर्थ निर्माण की प्रक्रिया के रूप में देखता है। आपका ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन आया था, एनईपी 2020 proposes a shift towards, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 की ओर बदलाव का प्रस्ताव है। तो आपका ट्वेंटी थर्ड का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, सीखना, लर्निंग टू लर्न। आपका ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन आया था, अनुप्रयोग विश्लेषण और संश्लेषण इसके उदाहरण हैं। तो आपका ट्वेंटी फोर्थ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, उच्च क्रम सोच कौशल, हाई ऑर्डर थिंकिंग स्किल्स। आपका ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन आया था, छात्रों द्वारा किए गए वैकल्पिक विश्वासों को संबोधित करने के लिए के लिए महत्वपूर्ण है। तो आपका ट्वेंटी फिफ्थ का ऑप्शन तीसरा करेक्ट हो जाएगा, ऐसी परिस्थितियां उत्पन्न करें जहां छात्रों द्वारा किए गए वैकल्पिक विश्वासों को व्यक्त किया जा सके। आपका ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन आया था, which of the following should be promoted by a teacher, निम्नलिखित में से किसे एक शिक्षक द्वारा पदोन्नत किया जाना चाहिए। तो आपका ट्वेंटी सिक्स का ऑप्शन पहला करेक्ट हो जाएगा, दृष्टिकोण उन्मुख महारत लक्ष्य, अप्रोच ओरिएंटेड मास्टरी गोल्स। आपका ट्वेंटी सेवेंथ क्वेश्चन आया था, एक शिक्षक को अपने शिक्षार्थियों के बीच डैश की भावना पैदा करनी चाहिए। तो ट्वेंटी सेवेंथ का ऑप्शन पहला करेक्ट हो जाएगा, संबंधित, बिलोंगिंग। आपका twenty eighth question assertion and reason वाला आया था, तो आपका अभिकथन दिया गया था। शिक्षकों को ऐसे प्रश्न पूछने चाहिए जो छात्रों को उनसे जो सीखने की अपेक्षा की जाती है और जो वे पहले से जानते हैं के सम, के बीच संबंध स्थापित करने में सुविधा प्रदान करते हैं। कारण दिया गया था, पूर्व ज्ञान नई अवधारणाओं को सीखने में कोई भूमिका नहीं निभाता है। तो आपका ट्वेंटी एट्थ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा। ए सच है लेकिन आर गलत है। आपका ट्वेंटी नाइन्थ क्वेश्चन आया था, निम्नलिखित में से कौन प्रेरणा के स्रोत और प्रेरणा के प्रकार का सही सुमेलित युग्म है? तो आपका ट्वेंटी नाइन्थ का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, रुचि यांत्रिक प्रेरणा। आपका थर्टीएथ क्वेश्चन आया था, for effective learning to take place what should be the starting points for instruction. प्रभावी अधिगम के लिए निर्देश के लिए प्रारंभिक बिंदु क्या होना चाहिए? तो आपका थर्टीएथ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, बच्चों का सामाजिक सांस्कृतिक संदर्भ, चिल्ड्रन सोशियो कल्चरल कॉन्टेक्स्ट। अगर आपको ये वीडियोस अच्छे लगते हैं तो इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें।
आज हम ट्वेंटी फर्स्ट जनवरी को हुए Ctet paper फर्स्ट के full thirty question of CDP पढ़ेंगे। तो आपका पहला क्वेश्चन आया था, which of the following statement is correct about principle of child development. बाल विकास के सिद्धांतों के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो जो आपका विकास है ये, ये आपका केंद्र से परिधि की ओर होता है, तो आपका इसमें ऑप्शन फर्स्ट इज करेक्ट. आपका दूसरा प्रश्न आया था, language development among children gets influenced by, बच्चों में भाषा का विकास किसके द्वारा प्रभावित होता है? तो ऑफकोर्स ये आनुवंशिकी के साथ साथ पर्यावरण के साथ भी प्रभावित करता है। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियोस अच्छे लगते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा और अगर आप ऐसी वीडियोस देखना चाहते हैं तो आप इस यूट्यूब चैनल को विज़िट करें। इस यूट्यूब चैनल पर 2021-22 में हुए Ctet paper 1 और पेपर 2 के मैक्सिमम शिफ्टों के सॉल्यूशंस ऑलरेडी प्रोवाइड कर दिए गए हैं। आप इस यूट्यूब चैनल को विज़िट करें और सभी शिफ्टों के सॉल्यूशंस देख लीजिए। आपका थर्ड क्वेश्चन आया था, आप प्रोग्रेसिव क्लासरूम एक प्रगतिशील कक्षा क्या है? तो आपकी प्रगतिशील कक्षा वही होगी जिसमें शिक्षार्थी के बीच व्यक्तिगत मतभेदों का सम्मान होगा, means respect individual differences among learners. तो आपका ऑप्शन करेक्ट होगा दूसरा। आपका फोर्थ क्वेश्चन आया था, लॉरेंस कोलबर्ग के नैतिक सिद्धांत में दंड से बचने के नियमों का पालन करना का प्रतिनिधित्व करता है। In Lawrence Kohlberg theory of moral development obeying rules to avoid punishment represents. तो आपका ऑप्शन फर्स्ट इज करेक्ट, पूर्व पारंपरिक चरण, प्री कन्वेंशनल स्टेज।
आपका फिफ्थ क्वेश्चन आया था, in order to facilitate the learning process a teacher should use strategies which emphasize on. सीखने की प्रक्रिया को सुविधाजनक बनाने के लिए एक शिक्षक को उन रणनीतियों का उपयोग करना चाहिए जो इस पर जोर देती हैं। तो आपके पांचवें क्वेश्चन का आंसर सही है। तीसरा, विभिन्न अवधारणाओं के बीच संबंधों की खोज करना, exploring the relationship between different concept. आपका सिक्स्थ क्वेश्चन आया था, लेव वायगोत्स्की का सिद्धांत मुख्य रूप से समझाने पर केंद्रित है। तो इसका आपका ऑप्शन इज करेक्ट। दूसरा, संज्ञानात्मक विकास में सांस्कृतिक उपकरणों की भूमिका, the role of cultural tools is cognitive development. आपका सेवेंथ क्वेश्चन था, During a discussion on cricket, a teacher is posing questions mostly to boys and not to girls. This act of teacher is an example of. अगर एक कक्षा में क्रिकेट पर चर्चा के दौरान एक शिक्षक लगातार ज़्यादातर लड़कों को से सवाल कर रहा है, लड़कियों से नहीं, शिक्षक का यह कार्य का उदाहरण है। तो ऑफकोर्स ये आपका जेंडर बायस को शो करता है, तो इसका ऑप्शन इज करेक्ट दूसरा। आपका एट्थ क्वेश्चन आया था, in a child centred classroom a teacher gives important to. बाल केंद्रित कक्षा कक्ष में शिक्षक महत्व देता है, तो आपका इसका उत्तर सही है। सक्रिय ज्ञान निर्माण प्रक्रिया को, एक्टिव नॉलेज कंस्ट्रक्शन प्रोसेस। आपका नाइन्थ क्वेश्चन आया था, which of the following is primary agent of socialization for children. तो आपका नाइन्थ का option is correct, immediate family. मतलब निम्नलिखित में से कौन बच्चे के समाजीकरण का प्राथमिक एजेंट है? तो ऑफकोर्स सबसे पहले आपका परिवार ही आपका, आप, सबसे पहले आपका विकास आपके परिवार में ही होता है। तो सबसे ज़्यादा आपको आपका पहला जो समाजीकरण होता है वो आपके परिवार से ही होता है, तो इसलिए आपका आपका ऑप्शन इज करेक्ट दूसरा। आपका टेंथ क्वेश्चन आया था, concrete concrete operational stage in Jean Piaget theory of cognitive development corresponds to the age group. Jean पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत में ठोस निक्रियात्मक अवस्था आयु वर्ग से मेल खाती है, तो आपका इसका विकल्प सही है तीसरा, सात से ग्यारह वर्ष। आपका इलेवेंथ क्वेश्चन आया था, you are a teacher who believe that children learn a varied paces at in different ways in your class, you will plan assessment which. आप एक शिक्षक हैं तो जो मानते हैं कि बच्चे विभिन्न गति से और अलग-अलग तरीकों से सीखते हैं, अपनी कक्षा में आप आकलन की योजना बनाएंगे, तो आपका इसका आंसर सही है fourth, is based on different method of assessment, आकलन के विभिन्न तरीकों पर आधारित है। आपका ट्वेल्थ क्वेश्चन आया था, as per Lev Vygotsky theory which of the following is an effective strategy of scaffolding the teaching learning process. Lev Vygotsky के सिद्धांत के अनुसार निम्नलिखित में से कौन शिक्षण अधिगम प्रक्रिया को मचान बनाने की एक प्रभावी रणनीति है? तो आपका ट्वेल्थ का आंसर इज करेक्ट थर्ड।
यदि बच्चे समस्या को हल करते समय किसी बिंदु पर फंस जाते हैं तो संकेत और संकेत देना। आपका थर्टीन क्वेश्चन आया था, which of the following statement is correct about intelligence option. तो इसके ऑप्शन, इसके ऑप्शंस थे, आ, इसका ऑप्शन जो करेक्ट है वो था आपका intelligence is more than the ability to perform well in school. बुद्धि स्कूल में अच्छा प्रदर्शन करने की क्षमता से कहीं अधिक है। Intelligence is more than the ability to perform well in school. आपका फोर्टीन्थ क्वेश्चन था, seeing a horse a three year old child exclaimed wow such a big dog. As per Jean Piaget theory of cognitive development this response by children is an example of. घोड़े को देखकर तीन साल का बच्चा चिल्लाया, वाह इतना बड़ा कुत्ता। जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत के आधार पर यह है। तो ये आपका है आसिमिलेशन, आत्मसात। तो इसका ऑप्शन सही है फर्स्ट। आपका फिफ्टींथ क्वेश्चन आया था, Lev Vygotsky ideas language and thought suggest that. तो इसका ऑप्शन आपका करेक्ट होगा language guides cognitive development. Lev Vygotsky के विचार भाषा और विचार बताते हैं कि भाषा संज्ञानात्मक विकास को निर्देशित करती है। आप तो ऑप्शन इज करेक्ट, वही आपका पंद्रह का फर्स्ट। आपका सिक्सटीन क्वेश्चन आया था, creativity among children can be facilitated. तो आपका सिक्सटीन का answer is correct by encouraging, encouraging exploration, अन्वेषण को प्रोत्साहित करके। तो आपका फर्स्ट का सिक्सटीन का फर्स्ट इज करेक्ट। आपका सेवनटीन क्वेश्चन आया था, dyscalculia is directly associated with. तो ये ऑफकोर्स आपका मैथ्स गणितीय अवधारणाओं को सीखने में कठिनाई, अगर आपको कैलकुलेशन में दिक्कत होती है तो ये किससे संबंधित है? ऑफकोर्स ये आपका मैथ्स से संबंधित है, तो ये गणितीय अवधारणाओं को सीखने में कठिनाई से। आपका एटीन्थ क्वेश्चन आया था, right to education act 2009 has a provision of reservation of seat in private school for admission of students from economically, economically weaker section. In order to successfully these students a teacher should use pedagogy based on. मतलब शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2019 में आर्थिक रूप से छात्रों के प्रवेश के लिए निजी स्कूलों में सीटों के आरक्षण का प्रावधान है। तो इसका आपका ऑप्शन इज करेक्ट इक्विटी। आपका नाइनटीन क्वेश्चन आया था, in an inclusive classroom information should be presented in. समावेशी कक्षा में सूचना प्रस्तुत की जानी चाहिए। तो आपका नाइनटीन्थ का option is correct, fourth option is correct. तो नाइनटीन्थ मल्टीपल फॉर्म्स, ये ऐसा नहीं हो सकता ना कि आप केवल पाठ्य रूप में दिखा दें या केवल दृश्य रूप में या मौखिक रूप में, आपको सभी रूप में दिखानी पड़ेगी बच्चों को। तो आपका नाइनटीन्थ का ऑप्शन इज करेक्ट फोर्थ। आपका ट्वेंटी क्वेश्चन आया था, according to contemporary policies of education which of the following is the most suggested model of schooling for children with disabilities. शिक्षा की समकालीन नीतियों के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा मॉडल बच्चों के लिए स्कूली शिक्षा का सबसे अधिक सुझाया गया मॉडल है? तो आपका ट्वेंटी का जो आंसर सही है वो है आपका दूसरा, इंक्लूसिव।
समावेशी शिक्षा। आपका ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन आया था, which of the following is not correct about the learning process. निम्नलिखित में से क्या सीखने की प्रक्रिया के बारे में सही नहीं है? तो आपका इसका ऑप्शन इज करेक्ट. दूसरा, सीखने की प्रक्रिया में त्रुटि और गलतियाँ अप्रासंगिक है। Error and mistakes are irrelevant in the process of learning. आपका ट्वेंटी टू क्वेश्चन आया था, repeatedly telling the child that he she is not capable of learning is likely to. बच्चे को बार बार यह बताना कि वह सीखने में सक्षम नहीं है, तो of course demotivate the child. तो आपका फर्स्ट ऑप्शन इज करेक्ट. बच्चे को सीखने के लिए डीमोटिवेट करना, तो ऑफकोर्स आपका ऑप्शन इज करेक्ट पहला, ट्वेंटी सेकेंड का फर्स्ट। आपका ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन आया था, problem solving skill can be enhanced by. समस्या सुलझाने के कौशल को किसके द्वारा बढ़ाया जा सकता है? तो आपका ट्वेंटी थ्री का ऑप्शन इज करेक्ट. तीसरा, समाधान के वैकल्पिक तरीकों पर विचार करना, considering alternative ways of solution. आपका ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन आया था, to teach a concept to student in primary grades, which of the following sequence of representation of content is most appropriate. प्राथमिक स्कूल प्राथमिक कक्षाओं में छात्रों को एक अवधारणा सिखाने के लिए सामग्री के प्रतिनिधित्व का निम्नलिखित में से कौन सा क्रम सबसे उपयुक्त है? तो इसका आपका ऑप्शन करेक्ट है फोर्थ, ठोस सामग्री, चित्र, प्रतीक। आपका ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन आया था, कक्षा के वातावरण का बच्चों के सीखने पर महत्वपूर्ण प्रभाव पड़ता है। महारत उन्मुख सीखने की संस्कृति को विकसित करने के लिए सीखना कक्षा का वातावरण होना चाहिए। तो इसमें आपका होना चाहिए कोऑपरेटिव एंड कोलैबोरेटिव, सहकारी और सहयोगी। तो आपका ऑप्शन इज करेक्ट फोर्थ. फिर आपका ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन आया था, निम्नलिखित में से सीखने की सामग्री में कौन सा कथन सही है? तो ट्वेंटी सिक्स का आपका ऑप्शन इज करेक्ट फोर्थ. सीखना एक जटिल प्रक्रिया है जिसके लिए शिक्षार्थी की सक्रिय भागीदारी की आवश्यकता होती है। Learning is a complex process which requires active engagement of learners. आपका ट्वेंटी सेवन क्वेश्चन, सीखने का सामाजिक रचनात्मक दृष्टिकोण सीखने की प्रक्रिया में डैश के महत्व पर जोर देता है। तो आपका इसका ऑप्शन इज करेक्ट फर्स्ट, बातचीत, इंटरेक्शन। जितना आप इंटरेक्शन करोगे, आप एक दूसरे से पूछोगे, उतना ही आप सीखोगे। तो आपका option first is correct. Twenty eight, which of the following is correctly matched pair of influencer and source of motivation. निम्नलिखित में से कौन प्रभावशाली और प्रेरणा के स्रोत की सही सुमेलित जोड़ी है? तो आपका ट्वेंटी सिक्स का सेकेंड ऑप्शन इज करेक्ट, जिज्ञासा, आंतरिक प्रेरणा। आपका ट्वेंटी नाइन क्वेश्चन था, to facilitate conceptual understanding among students a teacher should. छात्रों के बीच वैचारिक समझ को सुगम बनाने के लिए एक शिक्षक को चाहिए। तो आपका इसका ऑप्शन इज करेक्ट. तीसरा, जो प्रस्तुत किया गया है और जो वे पहले से जानते हैं उनके बीच संबंध बनाने के अवसर प्रदान करते हैं। आपका थर्टीएथ क्वेश्चन आया था, which of the following factor influence learning. निम्नलिखित में से कौन से कारक सीखने को प्रभावित करते हैं?
प्रेरणा, सामाजिक सामग्री, भावनाएं, शैक्षिक दृष्टिकोण। तो आपका इसका ऑप्शन इज करेक्ट फोर्थ, क्योंकि ये चारों ही सीखने को प्रभावित करने वाले कारक हैं। अगर आप ऐसे ही और वीडियोस देखना चाहते हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें।